यह जो तलाब है इस तलाब की पूरी तरह सप़ई नहीं हो भी आज तर भी और किसी ने की नहीं हो ऐसे नाम मात्र की सवाई हुई वह मेरा गाओ मेरा देश वो मुहीम जिस मुहीम के जरीए हम जिमिदार महेकमे को जिमिदार अधिकारी को जन्प्रतिनी दियों को जगाते हैं आपकी समस्याओं को इस मंच से ना सिर्फ उठाते हैं बल्कि उन खबर पर असर भी करवाते हैं मकसद सिर्फ खबर दिखाना नहीं, आपकी आवाज को इस मन से उठाना है गंदे पानी से जनता बेहाल कुछ तो करो सरकार आज एक ऐसा ही वाक्या लेकर हम आपके सामने आए हैं मसला लकसर का है, हरिद्वार के लकसर का और ये गाउं हैं सेटपुर जहां पर गाउं की सड़के तलाब की तरह दिखाई देते इसकी बजाई ये है कि पूरी सड़के पानी से लबा रए हैं कि वहाँ के लोगों का जीना भूहाल हो चुका है ग्रामिर परेशान हैं बताते हैं कि शिर्मंदिर है वहांपर और उसके पास भी गंदा पानी भरा हुए बच्चों का अब सोच सकते हैं कि हाल क्या होगा जब ऐसे में पानी से इस गंदे पानी से लोग दरस्त हो ग्रामिण परिशान हैं बच्चे परिशान हैं लेकिन जन प्रतिनी दी बेसुध है ग्राहमिणों ने कई बार अधिकारियों से शिकायत की है मगर होता वोही जो होता आया है अधिकारी मस्थ हैं जनता त्रस्थ है ग्राहमिणों ने अब किसान यूनियन का सहरा लिया कहा कि भाई जब हमारी नहीं सुन रहे तो किसान यूनियन की क्या पता सुद ले ले अब किसान यूनियन कह रही है कि तहसीलदार को ग्यापन सौपेंगे नहीं माने तो फिर आंधोलन करेंगे पहले रिपोर्ट देखिए और फिर सीधा रुक करेंगे आज आवाम जो लकसर की है सेटपूर गाउं की उसकी आवाज उठाएंगे लेकिन पहले इस रिपोर्ट पर गौर फरमाएं यह तस्वीरे देखिए जो देखनी में तलाब सरकी है वगर हैरान मत हुए यह तलाब नहीं बलकि सड़क है यह तस्वीरे हैं लकसर की और गाउं है सैट पूर गाउं गाव में सड़क किनारे बने तालाप के पानी के निकासी ना होने के वज़े से लोगों के सामने एक बड़ी समस्या खड़ी हो गई है गंदगी के वज़े से लोगों का जीना मुखाल हो गया है नाली नाब बनने और सड़क पर पानी भरा होने के वज़े से गंदगी फैली हुई है जुससे ग्रामीडों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है वैसे तो इसकी शिकायत ग्रापडों ने कई बार विकास खंड अधिकारी लकसर से की मगन नतीजा आपके सामने है निए यह आप बहुत है जो भी है को आपना भरजी काम कर आवा के चले जाते हैं पानी की निकास्थे नहीं है तूसरे यहां को दोड़ा करक टरक के ढहर लगा देया है लोगों ने बहु ने लोड़े के कनारे एसे जारा पानी भ्लॉण गोग हो जारा घंदगी पानी खंग ह पुर्ण में व्हान्ट से नहीं राया है? पहले एक पड़े सवाई हुई वह ऐसे ही इनाममाटर की उई वह जो परेशनी है साइटा है कहां कोई है अपको यह तो यह कुड़ा करकट की प्रशानी है के तो अपक गजिए उन्हाय की पढ़ें ने काड़ है दूसरी पाणी यहां कठ्था हो जा रहा से सारे गोड़े गोड़े पाणी हो जाता है यहां वही समस्या को लेकर हमने डियर्ट से जब बात की तो सुनिये उन्होंने क्या बोला काफी जगभा पानी भरा हुआ है उसमें पूरा मलबा भर गया है तो इस संबन में अभी ख़ण विकास सत्यकारी से बात हो गई है और कल ही इसका सवयों निरिक्षन किया जाएगा तत्काली रूप से नाली की सफाई करा दी जाएगी और उसके बाद कल के निरिक्षन में जो भी निकल कियाएगा उसके अनुसारा अगरिम जो भी कारे जो तरह सपाई नहीं हो भी आज तो भी यह पुरा मल्वे साथा पड़ा है चारो तरफ इसके कुल्डिया पड़ी है जो तलाब का पाणी है वो शड़कों बाहरा है गोड़ गोड़ पानी बाहरा है दारिमी कस्तले लोग पुजा पाठ के लिए प्रेसान हो रहे पीरतम सि से मिला है चुटी होने करन तैसिलदार साथ से मुलाकात की उनके दुवारा खंडिवाल अधिगारी से बात करीगी उन्होंने हमें इसकी सपाई करने का और पाणी का कुछ समधान करने का सवसंदिया है और यदी एक अपते का अंदर पाणी का कुछ समधान नहीं होता तो इसके लिए अपना जो भी राजता है वो तैय करेंगे और उसके हिजाब से कारिवाई करेंगे मिलो अजगाओं में गंदे पानी से रहगीर आए दिन फिसल कर गिर जाते हैं मच्छर भी पनपने लगी है मच्छर पैदा होने से मलिया जैसे बिमारियों के फैलने का खतरा बढ़ गया है लेकिन शिकादों के बावजूद जिम्यदार महकमा उम्बकरण की नीद सोया हुआ है रवीर सैनी लसकर न्यूज वर्ल इंडिया आज इनी की आवाज उठाएंगे और पूछेंगे जिम्यदार महकमे से कि आखिरकार ये सेटपुर गाउं के लोग क्या वाकई में जो मोहाल है जिनका जीना मुश्किल हो गया है गंदे पानी से आखिरकार ये समस्चा का समधान होगा तो होगा कैसे आज इनी की आवाज सा तुमारे सयोगी इस वक्त प्रवीन सैनी जुड़े हुआ है प्रवीन सैनी के पास सीधा रुख करेंगे जो कि ग्राउंड जीरो पर मौजूद है प्रवीन ये खबर जो आपने भेजी है पहले भी कुछ खबरे आपने न्यूजवल इंडिया के इस मंच के माध्यम से ज किसी का 30 का किसी का 40 का है यहां यह 100 का स्टाइक रेट है 100 का और आज भी 100 का स्टाइक रहना चाहिए कई खबरे आपने इस मंच के माध्यम से उठाई और हर खबर पर खबर का असर हुआ और आज लकसर की इस आवाम की खबर हम आज उठाने जा रहे हैं पहले तो समस्या बताईए और जिमेदार महक्मा कौन-कौन सा है कौन-कौन अधिकारी है जिनको यहां से फोन खट-कटाना है फोन घुमाया जाएगा समस्या बताईए सर देखे इस वक्त मैं बिल्कुल जिरो ग्राउंड पर हूँ जो हमारा लकसर विकास खंड छेतर उसका गाउँ पड़ता है सेटपूर यहां लगबग आप तस्यूरों देखते रहों आपको मैं जिरो ग्राउंड पर दिखा रहा हूँ कि क्या इस्थिती यहां की है यहां लगबग पूरा पांच वर्स की योजने में हो चुकी है गराम परधान रहा हूँ यहां बीडियो रहे हूँ यहां विकास दिकार हूँ लेकिन किसे ने इस गाउं की सुद्ध नहीं लिए जो यहां के ग्राम इने उनको निकलना नुका दुबरोगा छोटे-छोटे और मेरे साथ में काफी ग्रामिड़ी भी है इनसे बीबात करेंगे कि क्या समझ्चा और कहां कहां इन्हों चिकायत की लेकिन इनकी चिकायत पर अभी तक किसी भी आधिकायने कोई संग्यान नहीं लाजी बिल्कुल ग्रामिड़ों से बात करिए और पूछिए कि यह जो तलाब वाला मसला है वो भी जिरा समझाएं वो तो सड़क है या तलाब है वही समझ में नहीं आ रहा लेकिन बताया जा रहा उसके साथ भी एक तलाब है जिस वज़ह से यह सारी समस्या बनी हुई है जर अबने साथ हमारे यह तलाब हो पूरी तरह है दो साल से मल्वे साथ हुआ है और हमारा यह खेत खिशान का जो पूरी फचल दो साल से बरवादेश मैं एक दाणा की हो करने का नहीं हुआ पर राश्ट का रहा हूं रमेश नेगी हमार साथ जूड़ गया है खंड विकास तो यह नंबर काड दिया रमेश नेगी का में परीचे देगा है खंड विकास अधिकारी है इनको फोन मिलाया गया इन्होंने फोन काड दिया अब यह और अधिकारी लाइन पर आएंगे सबको नंबर मिलेगा एक करके विधायक से लेकर फूर विधायक सबको फोन मिलाया जाएगा देखते हैं जनता ने जिनको वोट दिया वो इनकी सुनते हैं नहीं सुनते जिनको वोट नहीं दिया वो सही किया या गलत किया और सवाल यह भी कि जो अधिकारी जिनका जिम्मा स्विद्ध करना चाहते हैं नमबर गुपता जी का सुना अपने रिंग खेर नंबर मिलाते रहेंगे जब तक कोई जिम्यदार विभाग का अधिकारी आकर इस पर संग्यान नहीं लेता तब तक ये मुहीम जारी रहेगी प्रवीन सैनी आपके पीछे ही तलाब दिखाई दे रहा है ज़ाब बिल्कुल बिल्कुल सब्सक्राइब मेरे पीछे तलाब है और रास्ता भी है आप देश से हैं कि तरह किस तरह से जो रास्ता इस पर किस तरह से बंद की भरिपड़ियों और गंद की अंबार लगे हैं मेरे साथ में काफी गरामी इन्हों लगातार एश्जेम हो या खड़ी ग्राउंड पर पहुंची है और च्छेत के जंता इनको उम्मीद है कि आज हमारे टीम पहुंची है इनसे कहना कहीं इनको रहत जूर मिलेगी जिए जरा इनसे बात करिए और पूछे किनके नदिकारी के पास ये गए और ये समस्या बनी क्यों है और कब से बनी हुई है जर कि आपको और चाहिए और कि अभी तक आपका पर कोई अधिकारी पहुचा या नहीं बताए जिन लोगों के मकान तालाब के पासमते और फेड़ पासमते इन लोगों ने अपने स्तर से काफी बार कंप्लेंड दी सब्सक्राइब दिकारी को लेकिन दो साल से किसी ने नहीं किसान युनिकरम अध्धम सभी है कि अपना मांग पतर दिया उस पर हीडियम लगसर से हमारी एक पर तीरिदी मंडल जाके मिला जिनोंने चोबश गंड़ा में कारवाई का सबसंद दिया था अगर हमान शुब फुल्सक्राइब कोई सुनने को तयार नहीं किसी बेदिगर कान पर जूचनने को तयार नहीं है कोई राज नहीं था सुनने को तयार नहीं है कोई MPO MLO सब ने फॉर्मिटी काउजम पूरी करनी है और कूछ दिगरना नहीं काम दिमीन का एक बात और इनसे पूछेगा कि अपने विधायक नियुक्त कर अपने विधायक कर एपने विधायक और जो तलाप समस्धा क्या समस्धा है कब सक समस्धा चल दिया रैजिए मैंने न्यूस वर्डिया से बोलग रहा हूं कैसे आप सर दूआ है यहां तक मेरी नौलिज है कि आपके संग्यान में भी मामला है वहां पर जो तलाब है और तलाब सड़क है, सड़क ऐसे लगता है, जैसे तलाब बनी हुई है, क्या आपके संग्यान में यह मामला है, सेटपूर गाउं का, यहां पर हमारे तीन जी जाए करके, मापपर के लिया है, मैं चड़ जाएगा, इस साल की जल्दी सुरू हो जाएगा, रमेश नेगिजी, आपकी बात तो बहुत अच्छा, आपने कहा कि हम लोग जल्दी से शुरू कर देंगे, लेकिन ऐसे आजवासना नेगिजी कई बार मिल चुके हैं इनको, और मेरे सहयोगी मौजूद है, मैं आपको बता दूँ, और मैं तस्वीरे उनके पीछे देख रहा हूं, बड़ी भ आपकी बनानी है, इतनी बड़ी समस्या नहीं है, आप चाहें चुटकेओं में समस्या का समधान कर दें। आप चाहे तो कल तक कर सकते है we continue we do तो फिर वो दिनीवार होगा तो हम दो चाहिं तो लगते हैं अभी मैं शुडू लाएगा नया अपरे पहले प्रहें तो चाहिए अब दो सो तेरा होगी है तो सारा उचीज होगा सब्सक्राइब करवा देंगे पंदरा अपरेल तक, आप इस कारे को करवा देंगे पूरी तरह से आप है मत रहे हैं मैं आपके आपकी नियत पर शक नहीं कर रहा हाँ मैं सिर्फ एक आश्वासन इसलिए जानना जाता हूं कि इस वक्त आपको वह लिखकर काम शुरू हो जाएगा और फिर से धौर ок जोन तक हो जाएगा सर पक्का मैंने आपकी क्लिप निकाल लिये सर इस कोई नहीं है हाँ अगर कोई समस्या होगी तो फिर मैं आपको कॉल करूंगा सर नेगी सर नेगी सर यह रमेश नेगी जी थे खंड विकास अधिकारी उन्होंने यह कहा है कि भई आप लिख लिजिए 15 अप्रेल से एक जून तक समस्या का समधान कर दूंगा पक्का बाई गॉड परविन सहनी जी आप कह रहे हैं कि 15 अप्रेल से पक्का कर दूंगा एक जून तक मैंने कहा ना सौ का स्टाइक रेट है खराब नहीं होगा यह डॉन ब्रेड्मन का वह था ना स्टाइक रेट वैसे ही रहेगा यह हमारी मुहीं है मेरा गाव पन्द्रा अप्रेल बोला है आज एक है पंद्रा अप्रेल बोला है प्रावें गॉड गॉड गोप्ता जी मेरा और रहे सर आपको संजे गुपता जी नमस्कार सर कैसे हैं आप बढ़िया बढ़िया द्वाएं आपके इस वक्त न्यूज वर्ल्ड इंडिया से बोल रहा हूं सर आपके संग्यान में एक मामला लेकर आना चाहूंगा लक्सर का मामला है आपको लक्सर की जनता ने जो है आप जन प्रतिनी रहे मैंने का आपके संग्यान में भी एक मामला ले आओं क्या है मामला सर आपके वैसे संग्यान में पुराना है सेटपूर गाउं का मामला है तलाप का गंदा पानी सड़कों पर बह रहा है आपने कारवाई के लिए खाया है कि वह उसका तो ने आप ने तो कहा था तो वह तो गुज्रे जमाने की बात हो गई सर लेकिन आप वो मदद चाह रहे हैं आपकी कहा रहे हैं कि गुप्ता जीन की आप दिकुल करूगा मैं दिश्चित रूम से मदद करूगा और गंदा पान यह कैसे और कब मदद करेंगे आप गुप्ता जी इनकी गुप्ता जी आप लाइव हैं सर इस वक्त कैसे मदद करेंगे आप इनकी यह हाल है लगता है जनता ने लगता है बिलकुत जई फैसला लिया यह हाल है यह पूर विधायक है जनता ने इनको वोट दिया और वोट दिया और हाल यह है कि आप भी भी जनता की नहीं सुन रहे यह भी नहीं समझ रहे कि जनता ने इनको वोट क्यों नहीं दिया अब फि तब ही तो हारे चुनाओ अगर ये विकास कारिये करते तो आज जो समच्चा है शेट पूर्गाम के अंदर है या ना होती है चलिए ये उनकी विक्तिकत समस्या आप हार गए तो हार गए आप जनता ने चुन लिया जो तुन लिया वर्तमान विदायक शहजाद जी को भी हम फ और उनका मौमा शहजाद जी अमर्सत है शहजाद जी नमसकर नमसकर साब नमसकर मैंने तो कहा था कि ये बहुत मजबूत विदाया का फोन ज़रूर उठाएंगे सर नमसकर निवस्वाल इंडिया से बोर रहा हूं तिलक चावला कैसे आप जी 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 चावला साब ठीक है ब पहले तो थैंक्यू जो पिछली समस्या थी आपने उसका समधान कर दिया आज नई समस्या लेकर आया हूं आपके सामने यह बताए है आप इस वक्त लाइव है शेदाद जी और समस्या यह है कि आप ही के शेत्र का सेठपूर गाओं है यह और वहां पर तलाब है और तलाब की वज़ाद से आसपास का पूरा इलाका जो है सडक जो है पूरी तलाब से लबालब है वैसे तो वो जो पूर विधायक है जिनको जनता ने चुना ही नहीं आप पर भरोसा जयता है वो कहते है कि मैं समस्या के समधान कर दूँगा मैंने पूछा कैसे कर दोगे तो फोन खेर आपसे उमीद है शहजाद जी इस वक्त जनता आपको सुन रही है लक्सर की जनता खास दौर पर जिसने आपको चुना है क्या आपकी तरफ से आश्वासन मिल पाएगा सेटपूर गाउं नि मैं समस्या के समाधान के लिए ही लोगों नो मुझे चुना है और एक दिन का सदन हुआ है मुझे वीपक्ष का विदायक हूँ मुझे सदन के माध्यम से ही मसलों के हल निकलवाने हैं तो जल्दी ही मैं गाउं मो जाओंगा समस्या का पुरी तरह वाकिप होते विए निराकरन करने का काम करूंगा मैं चाहूंगा आपसे कि अगर आप महां पर चले जाएंगे एक बार मौइना कर देंगे तो अधिकारी अपने आप काम कर देंगे मुझे लगता है क्यों मैं आपकी उवद और कामिया जानता हूं सेटपूर गाओं हैं सेटपूर गाओं बहुत जल्दी जाओंगा नहीं वहां के जो लोग इस वक्त लाइव हैं क्योंकि मेरे सायोगी भी लाइव ग्राउंड जीरो पर हैं आप अगर समय बता देंगे तो वो लोग आपके स्वागत के लिए तयार रहेंगे आप मुझे बता दीजिए मैं समझता हूँ कि एक हफ़ते के अंदर में किशी भी दिनवाद चला जाँगा फोन करके जाँगा फोन करके जाएंगे शेजादी मैं उम्मीद करूं कि इस एक हफ़ते के भीतर ये सेटपूर गाओं की समस्या का समधान हो जाएगा बिल्कुल सही का यही तो एक काबियत दिखाई देती आनुभाव दिखाई देता है विधायक जी आपकी बातों में मैं इसलिए आप से कह रहा था कि एक बार अगर आप उनके बीच में चले जाते तो उनका होसला बढ़ जाता बस पिर्य जिल्दी ही ही जाऊंगा बैसाब एक फटे के अंदर ये खंड विकास अदिकारी है रमेश नेगी जी वह यह कहरे था अगर विधाय जी एक बार फोन कर दे तो काम बन जाएगा मैं खंड विका सदिखारी को भी मोके पर बूला लूँँगा मैं खंड विकास दिखारी विकास दिखारी अडियो जो भी है रह случай हैं। ने साथ लेकर जाऊंगा। साथ लेकर जाएंगा। तो मैं बिल्कम्ट शहदास सर थैंक यू सो मच आपने न्यूजवल इंडिया के लिए निकाला तो ये थे हमार साथ मुहम्मद शहजाद लकसर विधायक जिनका कहना यह है कि एक हफ्ते के भीतर में वहां पर पहुंचूंगा और पहुंच कर मुआइना करूंगा और वहीं पर ही सबको बुलाओंगा फाइनल कमेंट लिए जनता का जरा प्रविन सहनी और उनको बता दीजिए विधायकी से भी बात हो गई और संजेग गुपता जी सो रहे थे शायद उनसे भी बात हो गई बता दीजिए जनता को सर बिल्कुल आप मेरे जनता को बता दूआ लेंगे आप सर मेरे पर देखते कि तलाब की क्या स्थिती है आप बिल्कुल दे सकते हैं कि तलाब किस तरह से तलाब में कुड़ा कश्रा भरावा लेकिन कोई भी अधिकारी अभी तक इसकी पांच वर्स की योजना बीचुके लेकिन किसे ने सलाब की सुद ने लिया नहीं अब लेंगे अब लेंगे अब लेंगे अब लेंगे अभी वादत किया अब विदायक जी जानते हैं कि ये फिर फोन गुमा देगा ये जो चावला है पुराना चावला है फिर फोन गुमाएगा ये फिर फोन गुमाएगा य तो ये जरा जरा जनता को एक बर बता दीजिए कि इनकी समस्या का समधान 15 अपरेल से शुरू हो जाएगा और विधायक जी एक हफते के बीतर बहुंचेंगे बता दीजिए इनको जल्दी से ही हृँआ जो हमारे विधायक है मुहमें सहचा जी उन्होंने भी एक समया हैसा कि एक सफाक के अंदर वहजों पहुंचेंगे और जो समय दिया गया है यह स्की समय पर समय को जाएगा जाएगा और हमारे साहंठ में और और भी गरामी ने इनसे जानना चाहेंगे प्लीज जल्दी और आज जो हमारी दियुकों जी एया है वाज आज आपके गवाहने जो तालाब की समस्या पहुंचे हैं क्या समस्या थी और कसे समस्या आप ने कहाँ कहाँ की शिकाइदे की है झाले ये पीछले साल साफ करना था तो उसमें आएसे हुँड़ां की साफ किया श्क्रा बीकिशिद्ट्र आ गश्क्रा यिए जिसे पाणियों जा रहा है लोगों कर जा रहा है जा रहा है जिसे बढ़ बच्चों को दिख्कत है आने जाने वालों को दिख्कत है यह जनता है जो जनारदन है और यही जनता है जो विधायक भी बनाती है और पूर विधायक कर देती है विधायक कह रहे हैं कि 15 अप्रैल से पहले काम शुरू होगा और एक हफते के भीतर में खुद ग्राउंड जीरो पर जाओंगा सब को बुलाओंगा और काम पूरा करवा चलिए देखते हैं लेकिन यही मुही मैं मारी मेरा गाओ मेरा देश आप लोगों की समस्याएं इस मंच के माध्यम के ना सिर्फ उठाने की बल्कि खबर का सर्थ थैंक्यू सो मच नमस्कार जाहिंट या भारत जाउत्रा